नितीश पर राहुल की चुपपी और तेजस्वी की नर्मी से संशे क्या वाकई अभी असली खेला होना बाकी है बेहार में सियासी तूफाल मचा हुआ था लेकिन अब कुछ नर्मी आई है लगतार नितीश कुमार के सियासी पारा बदलने की अचकले शुरू होने के साथ ही ये कहा जाने लगा था कि जनता दल, यूनाइटिड यानी जेडिव और राष्टी जनता दल यानी आर्जेडी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है 26 जनवरी की शाम राजभावन में हुए कारेक्रम में नितीश कुमार तो नजर आये मगर तेजस्वी यादो की कुछ सी खाली रही नितीश से जब पूछा गया कि तेजस्वी क्यों नहीं आया तो वे बोले जो नहीं आया उससे पूछिए इसके दो दिन बाद जेडियो और जेडियो सरकार खत्म करने का एलान करने नितीश कुमार मेडिया के सामने आये तो सब को लगा कि अपतेजस्वी से उनके मतवेत खुल कर सामने आ गये मगर नितीश कुमार ने बस इतना कहा सब ठीक नहीं चल रहा था तो हमने सरकार खत्म कर दी नितीश कुमार तेजस्वी यादो और जेडियो और आक्रामक नहीं दिखे कॉंग्रेस नेधार राहूल गांधी भी पिहार में भारत जोडो निया यात्रा के साथ दाखिल हुए तो अपने कारिक्र में नेतिश कुमार पर कुछ नहीं बोले हालाएं कि उन्होंने बीजेपी को जम कर निशानने पर भी लिया है तो आपको बतादे चले ऐसे में सवाल यह है कि लोगसभा चुनाओं से पहले नेतिश कुमार ने आरजेटी और इंडिया गटवंदन के मदे नजर कॉंग्रेस से जदूरिया बनाई और जचुप्पियां एहम नेताओं की ओर से बर्टी जारी और इन्हीं चुप्पियों मे भविश्र के सिया से संभावनाय चिपी हुई है आपको बतादे चले ऐसे में सवाल उफता है कि लोगसभा चुनाओं से ठीक पहले नितिश कुमार ने आरजेटी और इंडिया गटवंदन के मदे नजर कॉंग्रेस से जदूरिया बनाई वो काफी एहम है लेकिन आपको य करना था तो उन्होंने इंडिया गटवंदन क्यों बनाया और सभी वक्षी पार्टियों को एक जुट करने की क्यों सोचे दिक्षांस एडू टेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोकर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद